Hello everyone, welcome back to my YouTube channel CY Competition Classes. आज की इस क्लास में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं BSc semester second practicals के बारे में कि BSc 2nd Semester में आपको कौन-कौन से प्रैक्टिकल्स करने हैं उसके बारे में आज की इस क्लास में हम आपसे डिस्कस करेंगे। तो जो सेकेंड पेपर होता है उसका जो प्रैक्टिकल्स है उसका कोर्स टाइटल है बायोकेमिकल एनालिसिस। इसमें आप देखेंगे तो आपका 60 आवर्स का Practical है सेकेंड ईयर सेकेंड सेमेस्टर में। कौन-कौन से यूनिट्स हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स पे आपको Practical करने हैं, इन सब सारी चीज़ों के बारे में आपको हम डिस्कस करेंगे। जो पहला Practical है, पहले यूनिट से वो क्या है, qualitative and quantitative analysis of carbohydrate. तो आप थ्योरीज में भी कार्बोहाइड्रेट पढ़ेंगे और उसी का आपको यहाँ पे Practical एनालिसिस भी करना है, यानी उसकी क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव एनालिसिस करना है कार्बोहाइड्रेट का। किस किस मेथड से कर सकते हैं। पहला मेथड आपको यहाँ पे गिवन है separation of a mixture of two sugars by ascending paper chromatography. यानी पेपर क्रोमेटोग्राफी लेके आपको टू शुगर्स का मिक्सचर लेना है और उस शुगर का मिक्सचर का क्या करना है, सेपरेशन करना है पेपर क्रोमेटोग्राफी के द्वारा। तो पहला Practical है separation of a mixture of two sugar by ascending paper chromatography. दूसरा Practical आप क्या कर सकते हैं, differentiate between reducing and non reducing sugar. जैसे आप ग्लूकोज ले लीजिए, सुक्रोज ले लीजिए, फ्रक्टोज ले लीजिए, आपको इसमें क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है कि कौन सा शुगर रिड्यूसिंग होगा और कौन सा शुगर क्या होगा, नॉन रिड्यूसिंग होगा। इसके लिए आप दो टेस्ट करेंगे। एक टेस्ट आप कौन सा करते हैं, टॉलन रिजेंट टेस्ट, और दूसरा क्या करते हैं, फेलिंग सोल्यूशन टेस्ट। तो टॉलन रिजेंट टेस्ट में आप देखेंगे कौन सा पॉजिटिव टेस्ट दे रहा है, कौन सा नेगेटिव टेस्ट दे रहा है। फेलिंग सोल्यूशन के अनुसार भी इसी अनुसार टेस्ट कर सकते हैं। तो ये भी आपका एक टेस्ट हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट्स का, differentiate between reducing and non reducing solution by Tollens reagent and Fehling solutions. अगला जो थर्ड Practical है इस चैप्टर के कार्बोहाइड्रेट का, वो है सिंथेसिस ऑफ ओसाजोन्स। यानी जो ओसाजोन होते हैं, कौन से कंपाउंड्स ऐसे होंगे जो ओसाजोन का फॉर्मेशन करेंगे, कौन से नहीं करेंगे, अथवा सिंथेसिस ऑफ ओसाजोन आप कैसे करेंगे, इसके बारे में है Practical नंबर थर्ड। हम सारे Practical के बारे में जो भी पॉइंट होंगे हम सारे पॉइंट को डिस्कशन करेंगे। हम प्रयास करेंगे कि कुछ प्रैक्टिकल्स आपको यहाँ पे उपलब्ध कराएं जिससे अपनी नोटबुक में नोट कर सकें। अगला जो यूनिट सेकेंड है, यूनिट सेकेंड में क्या है, qualitative and quantitative analysis of proteins, amino acid and fats. अब आपको सेकेंड यूनिट के प्रैक्टिकल्स में प्रोटीन, अमीनो एसिड और फैट्स के बारे में देखना है। तो पहला आपका क्या है, आइसोलेशन ऑफ प्रोटीन्स, प्रोटीन का आपको आइसोलेशन करना है। सेकेंड आप क्या कर सकते हैं, determination of protein by the biuret reactions. तो जनरली आपको जरूरी नहीं कि सारे प्रैक्टिकल्स आपको कराए ही जाएं, आपके लैब में जो भी आपके मटेरियल्स उपलब्ध होंगे जिस टेस्ट से रिलेटेड, वो सारे टेस्ट आपको कराए जाते हैं। ज़रूरी नहीं कि आपके जितने प्रैक्टिकल्स में हो सारे मटेरियल्स आपके लैब में उपलब्ध हों। कुछ ऐसे भी चीज़ें हो सकती हैं जैसे टीएलसी सेपरेशन है, अगर टीएलसी प्लेट है तो आपके यहाँ वो प्रैक्टिकल्स होगा, अगर टीएलसी प्लेट नहीं है तो नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए आपको इसमें से जो प्रैक्टिकल्स होंगे लेकिन इसी में से कराए जाएंगे। अगला जो है second, determination of protein by the biuret reactions, यानी बाईयूरेट रिएक्शंस के द्वारा आप प्रोटीन का डिटर्मिनेशन कैसे करेंगे। जो Practical नंबर थर्ड है वो क्या है इसमें, इस चैप्टर में TLC separation of a mixture containing two third amino acid, यानी टू थर्ड अमीनो एसिड का टीएलसी प्लेट के द्वारा क्या करना है, सेपरेशन करना है। अगला फोर्थ नंबर Practical से आप देखेंगे paper chromatography separation of mixture containing two third amino acid. तो आपको एक क्रोमेटोग्राफी पेपर मिलता है जब आप प्रैक्टिकल्स किए होंगे शुगर्स का, रिड्यूसिंग नॉन रिड्यूसिंग शुगर का प्रैक्टिकल्स किए होंगे अथवा अमीनो एसिड का प्रैक्टिकल्स किए होंगे तो उसमें आपको पेपर क्रोमेटोग्राफी मिलता है। तो अमीनो एसिड का जो सेपरेशन करना है किसके द्वारा करना है, Practical पेपर क्रोमेटोग्राफी के द्वारा। अगला नेक्स्ट देखेंगे प्रैक्टिकल्स फाइव नंबर क्या है, action of salivary amylase on starch, यानी सलाइवरी एमाइलेज का स्टार्च पे क्या एक्शन होता है इसको हम देखेंगे। नेक्स्ट प्रैक्टिकल्स आपका क्या है, to determine the concentration of glycine solution by formaldehyde methods, by formaldehyde method, यानी ग्लाइसिन का आपको कंसंट्रेशन चेक करना है फार्माइलेशन मेथड के द्वारा। नेक्स्ट देखेंगे seven number, to determine the saponification value of oil and fat. This is the most important saponification value आप कैसे निकालेंगे किसी भी ऑयल्स अथवा फैट का। इसके अलावा ये सब आपके प्रोटीन्स वाले चैप्टर्स में मिल जाएंगे, ऑयल्स एंड फैट्स और सारी चीज़ें हैं जो फैटी एसिड। नेक्स्ट देखेंगे एट नंबर है, to determine the iodine value of the oil अथवा फैट। जो कोई भी ऑयल्स अथवा फैट है उसकी आयोडीन वैल्यू आप कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसको भी आपको प्रैक्टिकल्स के द्वारा देख सकते हैं। नेक्स्ट फोर यूनिट क्या है, determination and identification of nucleic acid. In nucleic acid की आप पहचान कैसे करेंगे, कैसे उसको डिटरमाइन करेंगे कि कौन सा न्यूक्लिक एसिड है, यानी फर्स्ट आप determination of nucleic acid, second क्या है, extraction of DNA from onion cauliflower, यानी कलीफ्लावर अथवा ओनियन का एग्जाम्पल्स लेते हुए उसमें डीएनए का एक्सट्रैक्शन आपको चेक करना होगा। तो ये आपकी सारे प्रैक्टिकल्स हैं जो कि जिसमें से आपको सेकेंड सेमेस्टर में कोई हर यूनिट से या तो दो दो प्रैक्टिकल्स करा दिए जाएं या तो हर यूनिट से एक एक प्रैक्टिकल्स कराए जाए, लेकिन सारे यूनिट्स को जनरली टच किया जाता है। अगला देखेंगे आप फोर्थ नंबर यूनिट्स क्या है। फोर्थ नंबर यूनिट्स क्या है, फोर्थ नंबर यूनिट्स में अगर आप देखें तो synthesis of simple drug molecules, synthesis of simple drug molecules, यानी आप में मेडिसिनल Chemistry भी है जिसमें आप ड्रग्स के बारे में स्टडीज करते हैं। तो इसमें फर्स्ट क्या है, to synthesize aspirin by acetylation of salicylic acid and compare it with the integrant of an aspirin tablet by TLC. जो एस्प्रिन आप लेते हैं ना मेडिसिन, आपने सुना होगा कभी कभी आपके पैरासीटामॉल के जैसे भी वर्क करता है एस्प्रिन, तो उस एस्प्रिन टैबलेट को लेके आपको टीएलसी प्लेट के द्वारा उसमें एसिड का देखना है और उसको कंपेयर करना है। सेकेंड देखेंगे आपका है synthesis of bar butyric acid, bar butyric acid, इसका सिंथेसिस कराना है आपको लैब में। अगला थर्ड देखेंगे सिंथेसिस ऑफ प्रोपेनोलॉल, प्रोपेनोलॉल का सिंथेसिस करना है। तो ये आपकी चार यूनिट्स हैं BSc 2ndsemesterchemistry Practicals में। इन्हीं चारों यूनिट से आपको प्रैक्टिकल्स करने हैं। सारे यूनिट्स के Practical के लिए लेक्चर्स दिए गए हैं, कितने लेक्चर्स आपको देने हैं। जनरली टोटल लेक्चर्स की अगर हम बात करें तो टोटल लेक्चर्स कितने हैं, 60 हैं। तो इस सब आपके प्रैक्टिकल्स की अगर बात करें तो इतने सारे प्रैक्टिकल्स आपके सेमेस्टर वाले एग्जाम्स में होने हैं। तो अब हम इसके आगे मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक पे। हमारे चैनल्स पे BSc 2ndsemesterchemistry की भी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, जिसमें हम आपका प्रोटीन वाला चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं, कार्बोहाइड्रेट की क्लासेस चल रही हैं। तो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें और हमारे प्लेलिस्ट में चेक करके आप सारे नोट्स वहां से प्रिपेयर करें। Thanks for watching this video.